नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस चैनल Maurya Guru Academy पर। दोस्तों, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, मेल हो या फीमेल हो, सभी छात्र ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा, देखिएगा, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी से बहुत ही बड़ी खबर निकल के आया हुआ है सेशन उन्नीस बाईस पार्ट वन वालों के लिए। जी हाँ, जिनका एग्जाम, जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दूँ कि जिनका एग्जाम होने वाला है, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड बड़े इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा है। सभी स्टूडेंट्स ध्यान से इस वीडियो को पूरा सुनिएगा और पूरा इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आगे पीछे भगाकर बिल्कुल मत देखिएगा, वरना आगे पीछे भगाकर देखेंगे तो आप लोग इन्फॉर्मेशन से वंचित हो सकते हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो थोड़ा सा आप लोगों के लिए लंबा होगा, पर वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सभी छात्रों की हेल्प करिए इस वीडियो को शेयर करके उनके पास, मतलब इस वीडियो को एक दूसरे के साथ साझा करिए। Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Telegram, ये सभी एप्लीकेशन में शेयर करिए। सभी स्टूडेंट्स को मालूम चलना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा सभी छात्रों को, ठीक है, क्योंकि उनकी भविष्य का सवाल है छात्रों के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा, चाहे मेल हो या फीमेल हो, सभी छात्रों को शेयर करिए। दोस्तों, इस वीडियो को आप लोगों को बता दूं महत्वपूर्ण बात क्या है, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोगों को पता होगा कि सभी छात्रों का एग्जाम फॉर्म क्लियर हो चुका है, ठीक, राइट, बिल्कुल सही बात है, एग्जाम फॉर्म क्लियर हो चुका है। जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है वो जाके अपने अपने कॉलेज से संपर्क कर ले कर लीजिए और कॉलेज से जाके प्रिंसिपल से बात कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि जिनका एग्जाम फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है उनका एग्जाम नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। महत्वपूर्ण बात, पहले क्वेश्चन ये है कि जिनका एग्जाम फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है उनका एग्जाम नहीं हो पाएगा, एग्जाम नहीं दे पाएंगे। ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात। दूसरी बात, एग्जाम जो उन देखिए, अब इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं जो आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और देखिए, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा सभी छात्रों को कि जितने भी जो भी पल पल की अपडेट होती है जेपी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, सबसे पहले इस चैनल पर वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाता है। सबसे पहले चैनल पर, इस चैनल पर Maurya Guru Academy पर आप लोगों को वीडियो मिलता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल पर न्यूज है तो Subscribe करिए, करवाइए सभी छात्रों को, जेपी यूनिवर्सिटी के ऑल स्टूडेंट्स को चैनल को Subscribe करवाइए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, बगल में बेल आइकन वाली घंटे को भी हिट कर दीजिए कि आने वाली प्रत्येक नोटिफिकेशन इन्फॉर्मेशन अपडेट भी अपडेट मिलता रहे। दोस्तों, एक बात और कहना चाहूँगा, यदि अगर आप अभी तक हमारे WhatsApp group, Telegram group, Facebook group से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करिए और ज्वाइन हो जाइए। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, सुनिएगा, जैसे मैंने आपको फर्स्ट टाइम क्या कहा, वीडियो को पूरा देखना होगा, आप लोगों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन है। अब देखिए, जो मैं आप लोगों को राइट बात, जो आप मैं आप लोगों को जो महत्वपूर्ण बात बताने वाला हूँ, इस वीडियो को पूरा इन्फॉर्मेशन के साथ जानिए और समझिए। दोस्तों, यूनिवर्सिटी से ये इन्फॉर्मेशन आ रहा है सभी छात्रों के लिए, सेशन उन्नीस बाईस पार्ट वन वालों के लिए, कि जिनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं होगा वो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। ध्यान से सुन लीजिए, अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, जिन जिन छात्रों के पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, कमेंट सेशन में मुझे ज़रूर बताइएगा और अपने अपने कॉलेज जाके रजिस्ट्रेशन नंबर निकलवा लीजिए। ध्यान से सुनिए सभी स्टूडेंट्स मेरी बात।
क्योंकि रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका प्रवेश पत्र दो चीज़ होता है जो एग्ज़ाम हॉल में आपको ले जाना होता है। अगर आपके एग्ज़ाम हॉल में ले जाने के लिए आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो फ़ौरन जाके रजिस्ट्रेशन नंबर अपने अपने कॉलेज से जाकर निकलवा लीजिए, वरना आप लोग एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। इस बात का नोट कर लीजिए, सभी छात्र ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी से जो भी अपडेट आता है सबसे पहले चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाता है। आप लोगों के पास अगर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो अपने अपने कॉलेज जाकर रजिस्ट्रेशन नंबर निकलवा लीजिए फ़ौरन, क्योंकि रजिस्ट्रेशन नंबर होगा तभी आप लोगों का एग्जाम दे पाएंगे। दूसरी क्वेश्चन, जिनका एग्जाम फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है वो एग्जाम नहीं दे पाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्या एग्जाम से वंचित हो जाएंगे, क्योंकि जिनका एग्जाम फॉर्म क्लियर नहीं हुआ है वो एग्जाम दे ही नहीं पाएंगे, ठीक है। ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन, आप लोगों के लिए सारी इन्फॉर्मेशन लेके आना बहुत जरूरी था, सभी छात्रों को आवश्यक सूचना देना था। वीडियो कैसा रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये जानकारी आप लोगों को बताना बहुत ही ज़रूरी था, सभी छात्रों को मालूम चल जाए, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के पास जो होता है रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं होता है, जिसके कारण छात्र को बहुत ज़्यादा आगे चलकर परेशानी होता है। क्या होता है कि जब एग्जाम सर पर आ जाता है तो प्रॉब्लम आने लगती है, जब प्रॉब्लम आने लगती है तो छात्रों को मालूम नहीं चलता है कि अब क्या करें, बहुत सारे छात्रों को दिक्कत होने लगता है। तो प्लीज़ गाइज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग अगर रजिस्ट्रेशन नंबर जिनके जिनके पास नहीं है जाके कॉलेज से निकलवा लीजिए, कॉलेज से आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर निकलवा सकते हैं जाके, ठीक है। आपको एग्जाम, एग्जाम देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सभी छात्रों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन है। तो बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे, इसलिए हमें बताना जरूरी था। अब बात करते हैं कुछ छात्रों की जो एडमिट कार्ड को लेकर बार बार क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर एडमिट कार्ड हमारा कब जारी होगा। बहुत जल्दी जारी होगा दोस्तों, आप लोग टेंशन मत लीजिए, पल पल की अपडेट मैं आपको देता रहूंगा इसी चैनल पर, लगे रहिए इस चैनल के द्वारा आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल से ज्वाइन हो जाइए। आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो शेयर करिए सभी छात्रों के साथ, लाइक करिए, लाइक करना मत भूलिएगा। लाइक बहुत कम करते हैं, वीडियो को देख लेते हैं, वीडियो के भावनाओं में खो जाते हैं, लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। लाइक जरूर कर दीजिएगा कि आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिले, ठीक है। और जैसे कि आप लोगों को बता दिया मैंने, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, आप लोग क्लिक कर लीजिए, ज्वाइन हो जाइए। नेक्स्ट वीडियो लेकर आएगा बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय वंदे मातरम।